दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं JNU MSc chemistry entrance का पेपर सॉल्यूशन का अपना लास्ट पार्ट। एंड आप सबसे रिक्वेस्ट है, इससे पहले तक आपने जो है अपने लास्ट वीडियोस को आपने नहीं देखा है तो आप जाके उसे विजिट करके मेरे यूट्यूब चैनल पर देख लेना। तो आज हम डिस्कस करेंगे लास्ट पार्ट, तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, consider you have five complexes. हमें जो है यहाँ पे फाइव कम्प्लेक्सेस दिया हुआ है, where the concentration of each solution are, यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव जो है माइक्रो यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, अब पूछा क्या है, देखो यहाँ पे क्वेश्चन में ये चार कम्प्लेक्स दिए हुए हैं। सबसे पहले देखो टेट्राहेड्रल है, then आपका octahedral, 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 then octahedral. Okay, तो इन योर ओपिनियन, एंड यहाँ पे पूछा गया है विच वन जो है, uh, of the following complex have the highest molar extinction coefficient value of for D D transitions. तो अगर आपने मेरे कोऑर्डिनेशन के लेक्चर देखे होंगे जो कि मैंने कल परसों अपलोड किया था, वहाँ पे मैंने बताया था मोलर एक्सटेंशन कोफिशिएंट जो है ना वो दो चीज़ों पे डिपेंड करता है, आपका लेपोरेट सिलेक्शन रूल एंड आपका जो है स्पिन सिलेक्शन रूल, कुछ सिलेक्शन रूल्स पे डिपेंड करता है। एंड यहाँ पे अगर आप इन सभी में देखोगे B C D E F में जो देखोगे तो ये सभी जो है यहाँ पे कम्प्लेक्सेस, मैं आप अगर आपको यहाँ बताऊँ तो सारे कम्प्लेक्सेस में जो है लेपोरेट जो है फॉरबिडन होगा यहाँ पे, because लेपोरेट यहाँ पे पार्टली अलाउड भी नहीं होगा, because यहाँ पर सारे लिगेंड सेम है एंड सारे लिगेंड सेम होने के कारण जो है यहाँ पे आपका इन्वर्जन सेंटर प्रेजेंट हो जाएगा। एंड इन्वर्जन सेंटर प्रेजेंट होने के कारण जस्ट लाइक मैं अगर आपको दिखाऊं, जैसे एक मेटल है यहाँ पे बी सी डी ई के लिए जो है यहाँ पे मान लेते हैं कि ये ए लिगेंड है, ये भी ए लिगेंड है एंड ये ए लिगेंड एंड फिर से ए लिगेंड एंड ये ए लिगेंड। ओके, ये सभी जो लिगेंड आपको दिए हुए तो यहाँ पे इन्वर्जन सेंटर प्रेजेंट है एंड ये इन्वर्जन सेंटर प्रेजेंट होने के कारण ये सभी जो है लेपोरेट फॉरबिडन होगा, because यहाँ पे जो है जो डेल्टा एल की वैल्यू होगी ना वो जीरो हो जाएगी, because delta L की वैल्यू प्लस माइनस वन चाहिए, because यहाँ पे जो है टी टू जी से जो है आपका ई जी के लिए ही ट्रांजिशन होगा एंड टी टू जी में भी डी है एंड यहाँ पे भी डी है, तो यहाँ पे जो है डेल्टा एल की वैल्यू हो जाएगी जीरो। ओके, इस कारण से जो है यहाँ पे लेपोरेट फॉरबिडन हो जाएगा। अब यहाँ पे लेपोरेट जब फॉरबिडन हो जाती है, लेकिन यहाँ पे अगर हम ऑप्शन ए देखें सी ओ सी एल फोर जो कि यहाँ पे एक टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स है एंड टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स होने के कारण जो है इन्वर्जन सेंटर यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होगा एंड उसके साथ साथ में जो है यहाँ पे पीडी मिक्सिंग होती है एंड इस पीडी मिक्सिंग कारण जो है ये कंपाउंड ज़्यादा कलर्ड होता है एंड इसी कलर के कारण जो है इसकी इंटेंसिटी है ज़्यादा होती है एंड इंटेंसिटी ज़्यादा होने के कारण जो है इसका मोलर एक्सटिंक्शन कोफिशिएंट यानी एप्सिलॉन की वैल्यू जो है हाई होती है। बाकी कॉम्प्लेक्सेस के कंपैरेटिव में जो है यहाँ पे एप्सिलॉन की वैल्यू इसकी हाई होती है, इसीलिए जो है ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। ओके, तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, choose the correct set of answer among the following. तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, highest solubility in water between the following compounds, यानी ए एंड बी में जो है किसकी सोल्यूबिलिटी ज़्यादा होगी। तो ये मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मेन ग्रुप में जो है मैंने आपको सॉल्युबिलिटी के लिए बताया था, डाउन the group या फिर किस तरीके से मैंने बताया था। तो यहाँ पर देखो सीजियम का साइज जो है, सीजियम पॉजिटिव साइज जो है बहुत ज़्यादा बड़ा है। ओके, इसके सीजियम का साइज इतना बड़ा है, ठीक है, एंड उसके बाद में जो है फ्लोरीन का जो साइज अगर आप बात करोगे तो फ्लोरीन का साइज इतना बड़ा है, लेकिन सोडियम का साइज अगर इतना बड़ा होगा ना तो यहाँ पे फ्लोरीन का साइज जो है यहाँ पे देखो एफ माइनस का साइज थोड़ा बड़ा होगा। ओके देखो कुछ इस तरीके से होगा। अब देखो चूंकि यहाँ पे जो है ये आपका सोडियम है एंड ये आपका फ्लोरीन है एंड ये सीजियम है एंड ये आपका जो है यहाँ पे फ्लोरीन है, तो आप बताओ दोनों में से ज़्यादा अच्छा इंटरेक्शन किस में होगा, इसमें होगा इंटरेक्शन ऑफकोर्स जो है एन ए एफ में इंटरेक्शन ज़्यादा अच्छा होगा, तो ये बॉन्ड जो है आपका ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा with respect to caesium and fluorine, and caesium and fluorine में जो है ज़्यादा अच्छा अच्छी तरीके से इंटरेक्शन ना होने के कारण जो है ये आपका अनस्टेबल हो जाएगा एंड यहाँ पे अनस्टेबल होने के कारण जो है इसकी सोलिबिलिटी ज़्यादा हो जाएगी। अब एक इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे ये सोलिबिलिटी के ऊपर में कमेंट किया हुआ है, आपको हाइड्रेशन के ऊपर में नहीं पूछा गया है। हाइड्रेशन बोलता तो यहाँ पे आप एन ए प्लस के ऊपर में आंसर बोलते कि एन ए प्लस का जो हाइड्रेशन जी ज़्यादा होगा because of their small size of cation. Okay, तो आप यहाँ पे कहते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें सोलिबिलिटी पे पूछा गया है तो सोलिबिलिटी पे जो है आप कमेंट कर सकते हो कि सी एस एफ का जो है यहाँ पे सोलिबिलिटी ज़्यादा होगी। अब देखो दूसरी क्या है यहाँ पे, highest melting point between the following, इन दोनों में जो है किसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। सिमिलरली यहाँ पे केस क्या है कि ब्रोमीन यहाँ पे दिया हुआ है, ब्रोमीन का साइज बहुत बड़ा है एंड एल्यूमिनियम यहाँ पे देखो थ्री प्लस यानी एल्यूमिनियम छोटा सा हो गया। ओके, एंड यहाँ पे जो है एम जी का साइज इतना बड़ा हो गया, तो यहाँ पे इस तरीके से जो है ये आपका देखो ये एल्यूमिनियम थ्री प्लस हो गया एंड ये आपका ब्रोमीन माइनस हो गया एंड ये एम जी टू प्लस हो गया। अब बता दोनों में इंटरेक्शन ज़्यादा अच्छा किस में होगा, ऑफ कोर्स जो है यहाँ पे ब्रोमीन एंड एम जी वाले में ज़्यादा अच्छा होगा with respect to aluminium and bromine, and इन दोनों के केस में जो है ज़्यादा अच्छा इंटरेक्शन होने के कारण जो है आप इस बॉन्ड को ज़्यादा बेटर तरीके से जल्दी ब्रेक नहीं कर पाओगे एंड जल्दी ब्रेक नहीं कर पाने के कारण जो है इसकी यहाँ पे जो है आपका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए जो है यहाँ पे बी के लिए जो है M G B R two हो जाएगा इसका। अब नेक्स्ट देखो क्या दिया हुआ है सी एस एफ एंड यहाँ पे एन ए सी एल। तो ये मैंने सॉलिड स्टेट में पढ़ाया था कि सी एस एफ का जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है ना वो एट is to eight होता है एंड एन ए सी एल का जो है सिक्स इज टू सिक्स होता है, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर जो है ए। तो अब देखो पहला का भी ये है, ओके सॉरी पहला का जो है यहाँ पे, ओके पहला का ए है, दूसरा का जो है बी है एंड तीसरा का ए, यानी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया हुआ है, फॉलोइंग मॉलिक्यूल्स जो है pi to pi star electron transitions there in UV region, which order of the following wavelength is correct for the molecules. हमें लेमडा का यहाँ पे जो है वैल्यू पूछा गया है कि इसके लिए सबसे ज़्यादा लेमडा का वैल्यू होगा, तो लेमडा का वैल्यू उसके लिए सबसे ज़्यादा होगा जिसका एनर्जी जो है सबसे ज़्यादा कम होगा, एंड एनर्जी सबसे ज़्यादा कम होगा किसका, जो सबसे ज़्यादा जो है स्टेबलाइज होगा। ओके, जो सबसे ज़्यादा स्टेबलाइज होगा। तो यहाँ पे अगर आप चेक करो, सबसे पहले देखो यहाँ पे जो है ये, यहाँ पे जो है आपका ये डबल बॉन्ड ओ जो है यहाँ पे दो यहाँ पे बॉन्ड साथ में रेजोनेंस में है, लेकिन इसमें एंड इसमें जो है कहीं पे भी जो है आपका रेजोनेंस में नहीं है। तो लेकिन यहाँ पे देखो यहाँ पे तीन हाइपर कॉन्जुगेटिव हाइड्रोजन है, यहाँ पे भी हाइड्रोजन देखो यहाँ पे अच्छे से दिखाओ तो यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन एंड यहाँ पे हाइड्रोजन, जो कि यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे जो है इस कार्बन, अगर आप इसे कार्बन ले लो या फिर हाइड्रोजन ही ले लो, यहाँ पे मेनली कार्बन दिया हुआ है सी एस थ्री एंड यहाँ पे सी एस थ्री दिया हुआ है। ओके, तो यहाँ पे अगर आप चेक करो तो यहाँ पे टोटल जो है आपको सिक्स हाइड्रोजन मिलेंगे एंड यहाँ पे जो है थ्री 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 यानी नाइन हाइड्रोजन मिलेंगे एंड यहाँ पे रेजोनेंस के लिए बहुत अच्छी तरीके से है यहाँ पे। एंड यहाँ पे रेजोनेंस होने के कारण जो है, रेजोनेंस होने के कारण जो है इसकी एनर्जी जो है कम हो जाएगी एंड स्टेबिलिटी जो है आपका स्टेबिलिटी जो है ज़्यादा हो जाएगा, स्टेबिलिटी हाई हो जाएगा, बिकॉज आपको पता है ई इज इक्वल टू जो है एच न्यू होता है and H into C by lambda होता है, मतलब एनर्जी जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लेमडा होती है। इसीलिए यहाँ पे आपका यहाँ पे रेजोनेंस होने के कारण जो है एनर्जी कम हो जाएगा। एंड एनर्जी कम कब होगा, बिकॉज यहाँ पे जो है एनर्जी जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लेमडा है, मतलब एनर्जी की वैल्यू कम होगी मतलब लेमडा की वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी। इसीलिए जो है सी वाले केस में सबसे ज़्यादा जो हमारा लेमडा का वैल्यू हो जाएगा। एंड उसके बाद में जो है यहाँ पे नाइन हाइपर कॉन्जुगेटिव हाइड्रोजन होने के कारण जो है ये रेजोनेंस में जाएगा, इसीलिए जो है इसकी जो है यहाँ पे एनर्जी इससे थोड़ी सी कम हो जाएगी। एंड इसके बाद में जो है यहाँ पे ए वाला के लेमडा जो है थोड़ा ज़्यादा होगा, इसके से कम होगा बट ओके। एंड यहाँ पे बी वाले का जो है लेमडा सबसे कम होगा, इसीलिए जो है सबसे ज़्यादा लेमडा सी वाले का होगा, देन ए वाले का, देन आपका बी वाले का। इसीलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, Alkene hydrogenation reaction of the following substrate were studied in the presence of Wilkinson catalyst, यानी मतलब R H P P S three C L three इस तरीके से मतलब होता है, मतलब अगर मैं मिस्टेक नहीं कर रहा हूँ। Different rate constant were observed for the substrate, in your opinion which of the following order rate rate constant are correct for the mentioned reaction. देखो सबसे पहले जो विल्किंसन कैटलिस्ट होता है, विल्किंसन कैटलिस्ट जो है टर्मिनल जो आपका पोजीशंस में जो है मतलब रिंग के बाहर में जो डबल बॉन्ड होते हैं ना, उसे यहाँ पे जो है रिंग के बाहर वाले डबल बॉन्ड को रिड्यूस करने में ज़्यादा अच्छी तरीके से जो है वर्क होता है यहाँ पे। तो सबसे पहले जो है रिंग के बाहर में जो है ये दोनों है, लेकिन ज़्यादा बेटर तरीके से जो है इस तरीके जो रिंग में प्रेजेंट होते हैं उसको ज़्यादा बेटर देता है, यानी ए का सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है रिड्यूस करेगा। देखो इस बॉन्ड को रिड्यूस करके जो है आपका कुछ कंपाउंड इस तरीके से फॉर्म कर देगा, ओके। तो ए का सबसे ज़्यादा हो जाएगा, देन उसके बाद में जो है आपका डी का होगा, बिकॉज ये आपका स्टेरिक सेंसिटिव होता है। तो यहाँ पे बी एंड सी में देखो तो यहाँ पे जो है सब्सटीट्यूशन है, बट सी में कोई भी सब्सटीट्यूशन नहीं है, इसलिए सी पहले आ जाएगा, जिसमें सब्सटीट्यूशन होगा वो लास्ट में चला जाएगा, एंड उसके बाद में डी, यानी ए सॉरी लास्ट में बी आ जाएगा, A D C B, okay. A सबसे ज़्यादा, then D then C then B, ये इसका रेट का ऑर्डर हो जाएगा, यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है आपका ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब देखो 46 नंबर क्या बोला गया है, तो ये नॉर्मल रिएक्शन आपको कुछ रिएक्शंस याद रखने होंगे। जब सी टू एच फाइव को P B and N A के साथ रिएक्शन कराते हो ना, तो ये मेनली फॉर्म करता है C two H five whole four P B plus N A C L का जो है फॉर्मेशन कर देता है। एंड यहाँ पे ए के बारे में पूछा गया था तो ये हमारा इसका ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। एंड इसके बाद ना क्वेश्चन जो है ये मार्क्स टू ऑल था, इसलिए मैं इसे नहीं करा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया, देखो ये मैंने अपने अमीनो एसिड में जो आपको बहुत अच्छी ट्रिक दी थी, ओके, आप जाके देखना किस तरीके से आप याद कर सकते हो। तो सबसे पहला जो स्ट्रक्चर है ना ये एलानिन का है, मैंने आपको बताया था G A V L I P, इस तरीके से आपको मैंने एक ट्रिक बताया था, ग्लाइसिन एलानिन वेलिन, ओके।
एंड इस तरीके से मैंने आपको बताया था ये प्रोलिन हो जाता है। ओके, एंड यहाँ पे देखो सबसे पहले जो है यहाँ पे एक कार्बन एडेड है। यहाँ पे अगर आपका देखो कंपाउंड सी ओ ओ एच हो जाता ना, एंड यहाँ पे जो है एन एच टू होता है, एंड यहाँ पे दो हाइड्रोजन हो जाते हैं ना, तो यहाँ पे ग्लाइसिन हो जाते हैं। लेकिन एक कार्बन हटा के यहाँ पे जो है मिथाइल ग्रुप ऐड कर दिया तो ये आपका एलेनिन हो गया, यानी पहला का जो है ए आपका हो गया एलेनिन हो गया, एंड दूसरा जो है ये आपका प्रोलिन होता है, ये जो होता है आपका प्रोलिन होता है, ये प्रोलिन का स्ट्रक्चर है। एंड तीसरा जो स्ट्रक्चर है ये आपका जो है ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर है। ओके, ये आपका ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर है। यहाँ पे देखो जैसे मैंने आपको यहाँ पे दो हाइड्रोजन होते हैं, जैसे मैंने बताया जस्ट आपको, देखो यहाँ पे दो हाइड्रोजन प्रेजेंट है, ये आपका ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर है, ये आपका जो है प्रोलिन, सॉरी ये आपका जो है एलेनिन का स्ट्रक्चर है, ये आपका ग्लाइनिन, ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर है, ये आपका प्रोलिन का स्ट्रक्चर है, एंड लास्ट वाला जो है ये आपका ट्रिप्टोफैन का स्ट्रक्चर है। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है ई हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमें आर एस कॉन्फ़िगरेशन फाइंड करना है। ओके, तो यहाँ पे देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया हुआ है, हमें नंबर वन का फाइंड करना है। तो देखो यहाँ पे कैसा है, मैं यहाँ पे शॉर्ट में लिखता हूँ, इस तरीके से दिया हुआ है, ये आपका हो गया इस तरीके से, ये ओ एच हो गया। तो यहाँ पे जो है आपका एक हाइड्रोजन इस तरीके से डाउनलोड में प्रेजेंट होगा, जो कि ये नंबर वन पे है। अब हम यहाँ पे नंबरिंग करते हैं। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे ये ऑक्सीजन प्रेजेंट है, मतलब ऑक्सीजन का प्योरिटी सबसे ज़्यादा होगा, यानी वन हो गया। एंड ये कार्बन का हो जाएगा टू, because यहाँ पे जो है फर्स्ट कार्बन बाद में सेकंड में जो है C double one O connected है। एंड उसके बाद में जो है आपका यहाँ पे ये कार्बन का हो जाएगा थर्ड, because यहाँ पे थ्री डिग्री कनेक्टेड है। ओके ओके, तो यहाँ पे थ्री डिग्री कनेक्टेड है यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे जो है अगर आप यहाँ पे सर्कल करोगे, ओके, यहाँ पे अगर आप सर्कल करते हो तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम यहाँ पे करते हैं यहाँ पे, ओके, तो यहाँ पे चलिए हम निकालते हैं। तो देखो यहाँ पे एक मैं मिस्टेक कर रहा था, देखो ऑक्सीजन तो यहाँ पे नंबर वन पे है, लेकिन ये कार्बन जो है आपका यहाँ पे टू डिग्री है एंड ये थ्री डिग्री है, मतलब ये टू हो जाएगा, देन ये आपका थ्री हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आप काउंटिंग करोगे तो यहाँ पे देखो ये इस तरीके से जो है एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेगा, एंटी क्लॉकवाइज यानी एस, एंड यहाँ पे हाइड्रोजन जो है डैश पे ही प्रेजेंट है, हाइड्रोजन जो है आपका यहाँ पे डैश पे ही प्रेजेंट है, इसीलिए जो है इसका कॉन्फ़िगरेशन वन का जो है एस आ गया। ओके, अब देखो दूसरे इस कार्बन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखो ये चार कार्बन यहाँ पे कनेक्टेड ही है इस तरीके से। ओके, यहाँ पे चार कार्बन जो है आपका इस तरीके से कनेक्टेड ही है। तो यहाँ पे अगर आप चेक करोगे यहाँ पे इसके लिए अगर हम स्टीरियो निकालें यहाँ पे देखो यहाँ पे ये, ये नंबर वन हो जाएगा, सॉरी ओके ये वन हो जाएगा, देन ये टू हो जाएगा, देन ये थ्री हो जाएगा, यानी इस तरीके से जो है आपका इस तरीके से कॉन्फ़िगरेशन आर चला जाएगा। एंड ये मिथाइल ग्रुप जो है फोर्थ पोजीशन में प्रेजेंट है। ओके, मिथाइल ग्रुप जो है आपका यहाँ पे फोर्थ पोजीशन पे प्रेजेंट है, एंड फोर्थ पोजीशन में प्रेजेंट होने के कारण जो है यहाँ पे ये आर आ रहा है, क्लॉकवाइज आर आ रहा है, मतलब ये हो जाएगा आपका एंटी क्लॉकवाइज एस हो जाएगा। ओके, एंटी क्लॉकवाइज जो है आपका एस हो जाएगा। मैंने यहाँ पे एक मिस्टेक कर दिया था, यहाँ पे एक हाइड्रोजन जो है मैंने डैश पे बोल दिया था, बट यहाँ पे ये प्रेजेंट नहीं होगा, फोर्थ पोजीशन पे जो है आपका ये वाला ग्रुप आएगा। ओके, इस चीज़ को याद रखना, जहाँ पे मैं मार्क कर रहा हूँ ये आपका फोर्थ पोजीशन पे आएगा। ओके, तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना, ये मैंने मिस्टेक कर दिया था। ओके, तो यहाँ पे फिर से मैं आपको नंबरिंग कराता हूँ। नंबर वन के लिए वन टू एंड थ्री, यानी इस तरीके से जो है एंटी क्लॉकवाइज चला जाएगा एंड यहाँ पे जो है ओके ये आपका एस हो जाएगा। ओके, तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अब हम लेते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन को, lowest melting point among the following compound. तो डाउन द ग्रुप जो है यहाँ पे मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज होता है, यानी यहाँ पे ये आपका कार्बन फैमिली का है तो एस एन का जो है सबसे कम जो है मेल्टिंग पॉइंट हो जाएगा, यानी ए का तो है सी हो जाएगा। एंड दूसरा यहाँ पे टेट्राहाइलाइड डज नॉट जो है एग्जिस्ट, कौन सा एग्जिस्ट नहीं करता? देखो पी बी फोर पॉजिटिव जो है यहाँ पे पी बी आई फोर जो है P B four positive exist नहीं करता इस केस में यहाँ पे, इसलिए पी बी जो है आई यहाँ पे आई फोर भी एग्जिस्ट नहीं करता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखना, यहाँ पे इसका सी हो जाएगा। And which of the following M H four react with zero point five molar N A O H के साथ में, तो ये आपका मेनली रिएक्शन करता है एस आई एच फोर करता है, ओके। इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे सी सी then B, यानी आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो इस तरीके से जो है JNU twenty twenty one का, ट्वेंटी ट्वेंटी का जो है पेपर हमारा खत्म होता है। एंड बाकी के सॉल्यूशन भी मैं आपको प्रोवाइड करते जाऊंगा एग्जाम से पहले। तो मिलते हैं इस तरह की वीडियो साथ में नेक्स्ट के वीडियोस में, तब तक के लिए धन्यवाद।